चलिए अब हम थोड़ा राइट एंगल, अक्यूट एंगल और obtuse एंगल के बारे में एक्सरसाइज करते हैं, थोड़ा करके देख लेते हैं ताकि हम एडजस्ट हो जाएं इन तीनों एंगल और टर्म से, क्योंकि ये टर्म्स ऐसे हैं जो आपको आज के बाद से पढ़ने के बाद से हमेशा थ्रू आउट जब तक आप मैथ्स पढ़ेंगे तब तक काम आएंगे, इसलिए इनका अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है। तो आइए देखते हैं यहाँ क्वेश्चन हमसे क्या करने के लिए बोल रहा है। Drag the vertex of the angle to place the vertex at point A. तो अगर आपको याद होगा कि वर्टेक्स हम किसको बोलते थे, तो दो रेज जहां पे मिलती हैं इसको हम वर्टेक्स बोलते हैं, इस वाले कॉर्नर को, ये हमारा वर्टेक्स हो जाएगा। तो drag the vertex of the angle to the point A, इसको हमें ड्रैग करके ए पे रखने को बोला है, ठीक है, हमने कर दिया। Drag another point on the angle to make one of the rays go through point B. अब हमें किसी एक रे को ड्रैग करके पॉइंट बी के थ्रू पास करवाना है। तो हमने यहाँ से ये उठाया और इसको ड्रैग कर दिया पॉइंट बी से। सही बात है, आराम से दिख रहा है, ये यहाँ पे ले आए। तो उसने पहले लाइन में जो बोला वो हमने कर दिया, दूसरी लाइन में जो बोला वो हमने कर दिया। और एक्चुअली क्वेश्चन करने का यही तरीका होता है। अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमेशा उसे पार्ट्स में बांट के सोचा कीजिए। एक बार में पूरा क्वेश्चन सोचेंगे तो बहुत कम चांसेस हैं, अनलेस एंड अनटिल आप बहुत स्मार्ट हो तो आप शायद ही कर पाएँ, क्योंकि मेरे साथ ऐसा ही होता है, मैं क्वेश्चन को तभी कर पाता हूँ जब मैं उसको पार्ट पार्ट करके सोचता हूँ। तो मैं चाहूँगा कि आप भी ऐसा ही करें। इसलिए हमने पहले लाइन के लिए जो उसने बोला हमने कर दिया, दूसरे लाइन में उसने जो बोला वो हमने कर दिया। अब आते हैं फाइनल लाइन पे। Make the other ray go through one of the unlabeled black points to create an acute angle. तो हमको एक अक्यूट एंगल बनाना है। अब ये हमारा फिक्स हो गया बी पे, ये हमारे पे फिक्स हो गया। अब इसको हम कहाँ पे ड्रैग करें, या तो इस पॉइंट पे ड्रैग करें या इस पॉइंट पे ड्रैग करें। दो ऑप्शन है, आप एक ये पॉइंट दिया हुआ है या तो एक पॉइंट दिया हुआ है। तो हमको ड्रैग करके इसे अक्यूट एंगल बनाना है। तो चलिए पहले यहाँ पे देखते हैं। अगर मैं इसको यहाँ पे ड्रैग करता हूँ तो क्या ये अक्यूट एंगल होगा? तो जहाँ तक मैं इसको देख रहा हूँ, अगर आप थोड़ा <laughs> अपने गर्दन टेढ़ा टेढ़ा करके देखें, अगर आप इसे बेस लाइन मान लें, अगर आप इसे बेस रे मान लें, और ये जो दूसरा रे है ये राइट एंगल से तो बड़ा दिख रहा है मुझे, तो मेरे ख्याल से ये अक्यूट एंगल नहीं होगा। लेकिन अगर मैं इसको यहाँ पे रख देता हूँ तो ये मुझे राइट एंगल से छोटा लग रहा है, क्योंकि राइट एंगल कुछ इस यहाँ पे आएगा, यहाँ तक राइट एंगल होगा, ठीक इसके ऊपर अपराइट, और ये उससे कम है, तो ये वाला एंगल मुझे अक्यूट लग रहा है। तो चलिए करके देखते हैं, हम आंसर डालते हैं। This is an acute angle because its measure is less than 90 degree. ठीक है, तो अब चलिए देखते हैं हमारा आंसर सही है या नहीं। ये <laughs> हमारा आंसर सही हो गया। चलिए एक क्वेश्चन और ट्राई कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन अब हमसे क्या बोल रहा है? Make an obtuse angle by using three black points as follows. हमें एक obtuse angle बनाना है अब। अच्छा, drag the vertex of the angle to place the vertex at the correct black point. हमें वर्टेक्स को इनमें से किसी एक करेक्ट ब्लैक पॉइंट पे ड्रैग करना है। तो हम इसको या तो यहाँ ड्रैग कर लें, तो नहीं यहाँ ड्रैग कर लें, यहाँ ड्रैग कर लें, कहीं भी ड्रैग कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे ड्रैग कर लेते हैं, सबसे ऊपर दिख रहा था तो चलिए यहाँ पे ड्रैग कर लेते हैं। Drag the points on the rays to make the ray go through other two black points. अब दो रे हैं हमारे पास, दो पॉइंट है, उनको वहाँ पे ड्रैग करके हमें obtuse एंगल बनाना है। तो अगर मैं इसको यहाँ पे करूँ और इसको यहाँ पे ड्रैग कर दूँ तो क्या ये obtuse एंगल होगा? अरे अरे नहीं नहीं नहीं, ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो बहुत छोटा हो गया। तो right एंगल के मुताबिक बहुत छोटा है, तो ये तो अक्यूट एंगल हो जाएगा, लेकिन मुझे तो obtuse एंगल बनाना है। तो क्या किया जाए? I think हमने वर्टेक्स को ही गलत जगह पे रखा है। इसको हम यहाँ से हटाते हैं पहले तो वर्टेक्स को, और इसको यहाँ पे डालते हैं, ठीक है। अब इस वाले रे को हम यहाँ ले आते हैं, इस वाले पॉइंट पे, ध्यान रहे इस पॉइंट पे, और इसको हम यहाँ ले आते हैं। हाँ, अब दिख रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक एक right एंगल हो जाएगा और ये right एंगल से ज़्यादा हो गया, तो ये मेरा obtuse एंगल बन गया। तो this is an obtuse angle because its measure is greater than 90 degree. अब 90 डिग्री क्या है? तो 90 डिग्री right एंगल का मेजर, जैसे मैंने आपसे बात की थी कि कैसे हम एंगल को मेजर करते हैं, जैसे लेंथ के लिए मीटर या सेंटीमीटर होता है, वेट के लिए किलोग्राम्स ग्राम्स होते हैं, वैसे ही एंगल मेजरमेंट के लिए हम लोग डिग्रीज यूज़ करते हैं। तो खैर इसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे, आप इसके बारे में मत सोचिए, बस आप ये देख लीजिए कि हाँ यहाँ पे आपका एंगल ऑब्ट्यूस बना या नहीं। अब इसको चेक करते हैं, ये हमारा आंसर सही है, और इस तरह आप बाकी क्वेश्चन कर सकते हैं।